दोस्तों, किसी भी एक मल्टी Cylinder Engine में Firing order इंजन बैलेंसिंग का एक हिस्सा होता है। Firing order इंजन बैलेंस करने के साथ ही साथ इंजन का पावर आउटपुट को भी बढ़ाता है।
अच्छा।
तो आज की इस वीडियो में हम Firing order के साथ ही साथ three cylinder, four cylinder, six cylinder और एट Cylinder Engine का Firing order के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Firing order को हम आसान भाषा में समझे तो एक मल्टी Cylinder Engine में कौन सा cylinder के बाद कौन सा cylinder में पावर स्ट्रोक होगा यानी फायरिंग होगा, उसे हम Firing order कहते हैं। एक पेट्रोल इंजन में Firing order के अनुसार हम spark प्लग को कंट्रोल करते हैं। सेम केसेस में diesel engine में हम फ्यूल इंजेक्टर को कंट्रोल करके Firing order को पूरा करते हैं। तो आइए अभी जान लेते हैं एक इंजन में Firing order पहले से सेट होना क्यों ज़रूरी होता है। दोस्तों, एक मल्टी Cylinder Engine जहां एक से ज़्यादा पिस्टन का इस्तेमाल किया जाता है और इंजन का सब पिस्टन एक ही Crankshaft के साथ कनेक्टेड होते हैं। एक इंजन में पावर स्ट्रोक सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है और यह पावर स्ट्रोक का लोड डायरेक्टली Crankshaft के ऊपर लगता है। इसीलिए एक मल्टी Cylinder Engine में कभी भी एक साथ दो cylinder में पावर स्ट्रोक कंप्लीट नहीं किया जाता है। यदि हम एक साथ दो या दो से ज़्यादा cylinder एक साथ फायरिंग करने की कोशिश करेंगे तो इस केसेस में इंजन Crankshaft फेलियर होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसी कारण एक मल्टी Cylinder Engine में Firing order के अनुसार एक के बाद एक cylinder को फायरिंग किया जाता है। इसके अलावा Firing order प्रॉपर होने से इंजन से हमको maximum power output, maximum efficiency मिलता है और इंजन का रनिंग स्मूथ होता है। और दोस्तों, Firing order इंजन Crankshaft को काफ़ी हद तक बैलेंस रखने के लिए सहायक होता है। चलिए इसे एक थ्री Cylinder Engine का उदाहरण लेकर समझने के लिए कोशिश करते हैं। एक थ्री Cylinder Engine का Firing order होता है वन थ्री टू, मतलब पहले फर्स्ट cylinder में पावर स्ट्रोक होगा, उसके बाद थर्ड cylinder में, उसके बाद सेकंड cylinder में पावर स्ट्रोक होगा। अब ध्यान दीजिए, जब पहला cylinder में पावर स्ट्रोक होगा तो Crankshaft को एक तरफा लोड लगेगा जो कि Crankshaft को इम्बैलेंस करेगा। अभी Crankshaft का पहला एंड में इम्बैलेंस हुआ। अगर हम Crankshaft का दूसरा एंड के ऊपर लगा हुआ cylinder में फायरिंग करेंगे तो पहला cylinder ने किया हुआ इम्बैलेंस को तीसरा cylinder ने बैलेंस कर लेगा। फिर उसके बाद हम दूसरे cylinder को फायरिंग करके इंजन का रनिंग को स्मूथ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से Firing order इंजन को बैलेंस रखने के लिए मदद करता है। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए एक सवाल, क्या एक मल्टी Cylinder Engine में Firing order बिगड़ता है?
और इसका जवाब है जी हाँ, बिगड़ती है। दोस्तों, कभी ना कभी तो आप बस या कार में बैठते समय ज़रूर गौर किए होंगे, जब गाड़ी का ड्राइवर गाड़ी को स्टार्ट करता है तो कुछ मिलीसेकेंड या कुछ सेकेंड तक गाड़ी में एक अचानक सा वाइब्रेशन महसूस होने लगता है और यह वाइब्रेशन इंजन का Firing order बिगड़ने की वजह से होता है। दरअसल जब हम इंजन को स्टार्ट करते हैं तो पहले किसी भी एक cylinder में पावर स्ट्रोक होता है और उसी cylinder ने Crankshaft के ऊपर किया हुआ इम्बैलेंस हमारा गाड़ी को वाइब्रेट करता है। फिर जब एक के बाद एक हर cylinder को पावर स्ट्रोक मिल जाता है तो वो अपने आप के बीच में Firing order के हिसाब से बैलेंसिंग बना लेते हैं और हमारा इंजन का रनिंग स्मूथ हो जाता है। और यह प्रोसेस होने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दो सेकेंड तक समय लगता है, इसीलिए एक गाड़ी स्टार्ट होते समय अचानक वाइब्रेट करता है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि एक मल्टी cylinder engine में Firing order का क्या रोल होता है। चलिए अभी समझते हैं कि कितने कितने सिलेंडर्स का इंजन में क्या क्या फायरिंग ऑर्डर्स होता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सिर्फ inline इंजन्स का Firing order के बारे में बात करेंगे। inline इंजन मतलब जिस इंजन में सिलेंडर्स का अरेंजमेंट एक ही लाइन में होता है उसे inline इंजन कहते हैं। और दोस्तों, अपोज्ड इंजन और भी इंजन का Firing order हम किसी अलग एक वीडियो में बात करेंगे। तो पहले देखते हैं inline two cylinder engine का Firing order kya hota hai. दोस्तों, इस तरह का इंजन में जब पहला cylinder में पावर स्ट्रोक होता है तब दूसरा cylinder में कंप्रेशन स्ट्रोक चल रहा होता है। इसी तरह जब दूसरा cylinder में पावर स्ट्रोक होता है तब पहला cylinder में कंप्रेशन स्ट्रोक चल रहा होता है, तो इसका Firing order होगा वन टू। उसके बाद थ्री cylinder engine का Firing order होता है वन थ्री टू, मतलब पहले फर्स्ट cylinder में पावर स्ट्रोक होगा, उसके बाद थर्ड cylinder में पावर स्ट्रोक होगा और सबसे आखिरी में सेकंड cylinder में पावर स्ट्रोक होगा। उसके बाद फोर cylinder engine में Firing order one three four two होता है और वन टू फोर थ्री भी हो सकता है। Firing order को इंजन का मैन्युफैक्चरर ने अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। उसके बाद एक inline six cylinder engine का firing order one five three six two four होता है। इसी तरह एक inline eight cylinder engine में firing order one four seven three eight five two six होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने सिर्फ inline इंजन्स का Firing order के बारे में बात किया। भी इंजन और अपोजिट इंजन का Firing order हम किसी और एक वीडियो में बात करेंगे। वीडियो के बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।